दोस्तों, कौन थे अपने बाप दादा के टाइम के स्टार कलाकार जिन्हें देखण थी दादा दादी और सारा काम छोड़ के बैठ जा कर दे और चाहे फिर साइकिल लेके इनके पाछे पाछे गामा गामा अंडा कर दे। इसी के चीज थी इनके भीतर जो इन्हें उस टाइम पर इतना प्रसिद्ध बनाएगी। आओ देखें इस वीडियो में, और जै तुम यह वीडियो देखोगे पूरी तो लगेगा तुमने पता हरियाणा की कुछ पुरानी खास शख्सियता का। दोस्तों, सबसे पहले जिक्र करांगे किसी जबरदस्त शख्सियत का जो सुभाष चंद्र बोस जी की फौज में भी थे और शायद अपनी मौत का एहसास इन्हें पहले तय हो गया था और जय तय एक लाइन लिखी ने अपने फौजी साथिया खातर के साथ रहनियो संग के साथी दया मेरे पर फेर दियो, देश के ऊपर जान जोक दी न्यू लिख चिट्ठी में घेर दियो। सोनीपत जिले के बरोना गांव में पैदा हुए jaat mehar singh बचपन तक पढ़ने में बड़े होशियार थे, पर गरीबी के कारण पढ़ नहीं पाए। मेहर सिंह जी ने बचपन से गाना बजाना बहुत पसंद था। जब घर वाले ते सांगी बनाने की बात बोली तो बाबू का जवाब आया कि गाना बजाना जाटा का काम नहीं होता, ये तो डूमा का काम हो है। और फिर भाई इनके बाबू ने मेहर सिंह को जबरदस्ती फौज में भर्ती करवा दिया। और इसके ऊपर भी मेहर सिंह ने एक बड़ी जबरदस्त लाइन लिखी से कि देश नगर गांव छूट गया, कितका गाना गाया रे, कह जाट ते डूम हो लिया, बाप मेरा बहकाया रहे। भाई jaat mehar singh जब छुट्टी वापस जाया करता तो उन्हें बड़ा दुख होया करता। इसके ऊपर भी उन्हें एक लाइन लिख रखी से कि छुट्टी के दिन पूरे हो गए, फिक्र करन लगा मन में, बांध बिस्तर चल पड़ा के बाकी रह गई तन में। jaat mehar singh भाई सुभाष चंद्र बोस जी तो बहुत प्रभावित थे। मेहर सिंह ने इनके ऊपर लिखा कि घड़ी ना बीती नापल गुजरे, उतरिया जहाज शिखर तरे, बरसन लागे फूल बोस पे, जब हाथ मिला हिटलर तेरे। एक फौजी और एक कवि के रूप में अपना जीवन जीने वाले मेहर सिंह ने 1945 में रंगून में अपना शरीर त्याग दिया और फिर शहीद कवि jaat mehar singh कहलाए। अगली तो वह महान शख्सियत जिन्हें अपने प्राण गंगा मैया देने के बारे में कुछ लाइन लिखी और संयोगवश कुछ पाँच छह साल बाद रामगढ़ मुक्तेश्वर में गंगा के तट पर अपने प्राण त्याग दिए। के लाइन थी मैं के जा मुक्ति की सिद्धि राई तेरे बीच ना नाला, पणाची में बसा करता एक मामूली सा गान आला, एक दिन तेरे बीच गंगे यो mangeram आन आला। इनका नाम पंडित mangeram रोहतक जिला के सिसाना गांव में पैदा हुए। 25 साल की उम्र में जब घरवाला ने सांगी नहीं बनन दिया तो जिद करके एक गाड़ी ले ली। उस गाड़ी में घूम घूम के सारी जगह सांग देखे और फिर आखिरी में सांगा में रल गए। पंडित mangeram जी का अंदाज बड़ा ठेठ होया करता। आज के टाइम की जो फेमस ragni है कि जहाज में तू बैठ गोरी राम रटके, ओढ़ना संग वाले तेरा पल्ला लटके, या भी इन्हें की लिखी हुई से। इनकी एक लाइन आज लोग थोड़ा गलत तरीके से इस्तेमाल कर रहे हैं कि आज का बोलिया याद रखिए विक्रम भाई का, धरती पर तक खो देगा तने बहम लुगाई का। पंडित mangeram जी बड़े कड़क स्वभाव के थे। इन अपने गुरुजी से रोला करके अपनी नई सांग मंडली बनाई थी जिससे बहुत फेमस हो गए थे। इनकी पर्सनालिटी भी एक अलग ही होया करती भाई। उस टाइम पर ये बड़े अमीर परिवार से ताल्लुक रखा करते, तो इनके सिर पर जबरदस्त तुर वाला खिंडका, धोती कुर्ता, कदे कदे जैकेट या कोट और गेलिया भाई ये पिस्तौल भी रखा करते। दोस्तों 16 नवंबर 1967 में रामगढ़ मुक्तेश्वर के गंगा तट पर पंडित mangeram जी स्वर्ग सिधार गए। भाई अगली शख्सियत ने तो लोग भगत कहा करते और सिर्फ नाम नाम के भगत नहीं, असली के भगत जिनने अपने कातिल को भी अपने आखिरी टाइम में माफ कर दिया था। 1898 में सोनीपत जिले में पैदा हुए बाजे भगत भाई अपने टाइम में असाधारण रूप तक प्रसिद्ध थे। उनके सांग सुनने खातर लोग दूर दूर तक आया करते। इनका असली नाम था बाजे राम। भाई बाजे राम की स्कूली शिक्षा तो बहुत कम हुई थी, पर गीता, महाभारत, मनुस्मृति और कई वेदा के श्लोक इनका कंठस्थ थे और शायद जाए तो इनका ध्यान अध्यात्म की तरफ मुड़ गया था। और इनकी रागनियां में भाई फिर वो झलक्या करता, चाहे बाप बेटी साथ बैठे हों, ये इसी ragni बनाया करते कि कोई भी गलत शब्द नहीं आवा था। और इसके ऊपर ने एक लाइन भी लिखी के कह बाजे राम गुरु दोरे सिक्खी बात बनानी, चाहे बाबू बेटी कट्ठे सुनो इसी ragni गानी। पर दुर्भाग्य तो दोस्तों इनकी गेला ओही होया जो हर एक बढ़िया आदमी गेल होवा है। एक आदमी ने इनकी हत्या कर दी सिर्फ एक छोटी सी बात पर कि भाई बाजे भगत उनके गांव में सांग करण नहीं गए क्योंकि कमिटमेंट पहले किते और की हो रही थी। बस इसे बात तक खुंदक खा के इनका चाकू मार दिया। और उस टाइम पे इतने फेमस थे, उस टाइम के पुलिस वाले ने इन तक कहा बस मैंने एक बार नाम बता दो, पर बाजे राम जी ने उस कातिल का नाम आखिरी दम तक नहीं बताया। अगले तो हरियाणा के वो एकमात्र कवि हैं जिन्हें राष्ट्रीय कवि का दर्जा प्राप्त होया, उन्हें हरियाणा का जॉन मिल्टन भी कहा है। वाल्मीकि समाज के दयाचंद मयना का जन्म रोहतक जिले के मयना गांव में 1915 में होया। दयाचंद मयना जी ने 1941 से लेकर 1947 तक भारत की फौज में भी काम करा। इसके अलावा दयाचंद मयना जी ने और बहुत सारे कलाकार बनाए जो हरियाणा में खूब फेमस भी हुए। दयाचंद जी की जो ragni थी वो उस टाइम के आडंबर अंधविश्वास पर पूरा अटैक करा करती और इनके खातर डॉक्टर राजेंद्र बड़गुज्जर अपनी किताब में लिखे हैं, जब haryanvi लोकगीत किसी ने समझना है तो उनको दयाचंद मयना को जरूर पढ़ना चाहिए। दोस्तों जब इतने ठाडे ठाडे कलाकार पांचवें, चौथे, तीसरे, दूसरे नंबर पर आ गए तो फिर पहले नंबर पर कौन रह गया? इनका नाम से हरियाणा की आन बान शान, हरियाणा के कालिदास कहे जाने वाले, हरियाणा के सूर्य कवि कहे जाने वाले दादा lakhmi chand. 1903 में सोनीपत के जाटी कला में पैदा होने वाले दादा lakhmi chand कति अनपढ़ थे और दादा ने अपने अनपढ़ होने के ऊपर के बात लिखी कि lakhmi chand नहीं पड़ रहा से, गुरु की दया तै दिल बढ़ रहा से। जब lakhmi chand जी गां चराण जाया करते, जो इन गेल्या आली पाली थे वो इनकी रागनियां का खूब आनंद उठाया करते। घराले की मर्जी के खिलाफ दादा lakhmi chand ने कवि मान सिंह को अपना गुरु मान के गाना बजाना सीखना शुरू कर दिया। इनके और भी पांच छह गुरु रहे जिन्हें इन अलग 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 चीज सिखाई और इन सब पर सीख के दादा lakhmi chand ने 20 साल की उम्र में अपनी अलग सांग मंडली बना के सांग करने शुरू कर दिए। और कुछ टाइम में दादा lakhmi chand की भाई प्रसिद्धि की तुत्ती बोला कर दी। हरियाणा में इनता फेमस कोई नहीं था। दादा lakhmi chand की रचनाओं से प्रभावित होकर प्रसिद्ध स्वतंत्रता सेनानी पंडित टीकाराम जी ने, जो एक बड़े संस्कृत के विद्वान भी थे, lakhmi chand को अपने पास रखा और संस्कृत का ज्ञान दिया। फिर इन गेल्या भी भाई वही होया जो हर एक बड़े आदमी के लिए हुआ है भाई। 44-45 साल की उम्र में कोई न को है ज्यादा दारू पीने तक कोई किसी डाल बतावा है, इनका भाई निधन हो गया। और इनके जाने के बाद भाई सांग के क्षेत्र में एक ऐसा गहरा गड्ढा बन गया जो शायद कभी नहीं भरा जाओगा। lakhmi chand जी के चेले भी बहुत सारे फेमस हुए, जिनका मैंने नाम लिया उनमें तभी एक दो lakhmi chand जी के चेले रहे हैं। जितने भी मैंने 5 कलाकार बताए इनमें 1 2 3 4 5 कोई नंबर नहीं है, ये सब अपने तरीके के अलग कलाकार थे। इन सब की ragni आज भी अलग-अलग तरीके से आजकल के कलाकार गान लाग रहे हैं। तो दोस्तों ये थे अपने बाप दादा के टाइम के भाई जबरदस्त तगड़े कलाकार। मैं उम्मीद करूँ तुमने यह वीडियो पसंद आई होगी। यह वीडियो haryanvi मोटिवेशन और बोल हरियाणा ने साथ मिलकर बनाई है। यह वीडियो देखने थी मैं Gaurav Maan थारा धन्यवाद करूँ।